नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shaka Samvat 1946, Vikram Samvat 2081। आज आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि और दिन सोमवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 8 जुलाई सन 2024। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। Haryana CET Group D के संशोधित परिणाम के बाद खुला करेक्शन पोर्टल, ग्रुप सी के लिए आवेदन करने की बड़ी तारीख। हरियाणा की 741 कॉलोनियों को नियमित करने की तैयारी में सरकार, शहरी निकाय मंत्री ने जारी किए निर्देश। चुनाव से पहले उनहत्तर हजार पदों पर भर्ती करने की तैयारी में जुटी हरियाणा सरकार, हरियाणा एसएससी पट्टी का सारा दारोमदार। हरियाणा में चुनाव से पहले बढ़ेगी बुढ़ापा पेंशन, मुख्यमंत्री सैनी ने दिए संकेत, बताएंगे पूरी अपडेट। चुनाव से पहले एचकेआरएन में टीजीटी और पीजीटी की बम्पर भर्ती, स्कूलों में छब्बीस हजार से अधिक पद खाली। करनाल में सिखों की प्रदेश स्तरीय बैठक हुई, विधानसभा चुनाव की 20 सीटों पर टिकट और पंजाबी शिक्षक भर्ती की उठाई मांग। जम्मू कश्मीर के कुलगांव में छह आतंकी ढेर, दो जवान शहीद, तो दो जगहों पर दो दिन से एनकाउंटर जारी। राजौरी में आर्मी कैंप पर हुआ हमला। भारत ने 100 रन से जीता दूसरा टी ट्वेंटी, जिम्बाब्वे को 134 रन पर समेटा। अभिषेक शर्मा की सेंचुरी, तो सीरीज एक एक से बराबर। और उत्तराखंड में लैंडस्लाइड, चार धाम यात्रा रोकी गई। असम में अट्ठावन और यूपी में तेरह की हुई मौत। मुंबई में 150 पर्यटकों का रेस्क्यू किया गया, लोकल ट्रेनें सस्पेंड। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा में मानसून ने रफ्तार पकड़ ली है। हिसार स्थित चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार माने तो प्रदेश में आमतौर पर 12 जुलाई तक मौसम परिवर्तनशील बना रहेगा। वहीं 8 जुलाई यानी आज राज्य में दक्षिण पश्चिम मानसून की सक्रियता बनी रहेगी। इस कारण कुछ एक इलाकों में हल्की से लेकर मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। इसके बाद यानी कल से 9 से 11 जुलाई के बीच मानसूनी हवाएं हल्की पड़ेंगी, जिस कारण बारिश की गतिविधियों में कमी देखने को मिलेगी। इस दौरान राज्य के पश्चिमी व दक्षिणी जिलों में कहीं कहीं आंशिक बादलवाई देखने को मिलेगी, तो राज्य के उत्तरी जिलों में हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है। उसके बाद यानी 12 जुलाई से फिर से मौसम करवट लेगा और मानसून सक्रिय हो जाएगा। हरियाणा सरकार ने हरियाणा कौशल रोजगार निगम के तहत बम्पर भर्तियां निकाली हैं। खासतौर पर स्कूलों में खाली पड़े पदों को भरने के लिए बड़ा अभियान शुरू किया गया है। इनमें पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी अध्यापकों को पद निकाले गए हैं। इन पदों के लिए 11 जुलाई तक आवेदन किया जा सकता है। टीजीटी और पीजीटी पदों के लिए एसटेट अनिवार्य रखा गया है। टीजीटी के कुल छह विषयों के लिए भर्ती निकाली है। इनमें TGT social studies, science, Hindi, Sanskrit, गणित, अंग्रेजी विषय शामिल है। तो वहीं पीजीटी में कुल आठ विषय बायोलॉजी, कॉमर्स, संस्कृत, गणित, अर्थशास्त्र, राजनीतिक विज्ञान और हिंदी के लिए अध्यापकों से आवेदन मांगे गए हैं। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने भी 1200 पीआरटी पदों की भर्ती निकाली हुई है, लेकिन इसको पूरा करने में लंबा समय लगता है। इसी कारण हरियाणा सरकार अब कच्ची भर्ती करने जा रही है। विभाग में अभी छब्बीस हजार से अधिक शिक्षकों के पद खाली है।
हरियाणा के भिवानी में जेजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व सांसद अजय सिंह चौटाला ने चौधरी बंसीलाल, चौधरी भजनलाल व चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के परिवार पर बड़ा हमला बोला। अजय चौटाला ने कहा कि दो चौधरियों ने जो क्षेत्रीय पार्टी बनाई थी, आज उनका नामो निशान तक नहीं है। यह कहकर अजय चौटाला ने चौधरी बंसीलाल की हरियाणा विकास पार्टी व पूर्व मुख्यमंत्री भजनलाल परिवार की हजका को निशाने पर लिया। अजय चौटाला ने कहा कि पूर्व सीएम चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा सोनिया गांधी का पल्लू पकड़े हुए हैं तो उनके सपूत दीपेंद्र हुड्डा राहुल गांधी का कुर्ता पकड़े खड़े हैं। अजय ने रविवार को भिवानी में जजपा कार्यकर्ताओं की मीटिंग में कहा कि बीरेंद्र सिंह ने भी किसी जमाने में अपनी पार्टी बनाई थी, उनका भी नामो निशान नहीं है। अजय ने कहा कि राजनीति में काफी बुरा वक्त देखा है, हमें बीजेपी के साथ रहने से नुकसान हुआ है, लेकिन कार्यकर्ता हिम्मत न हारे, कार्यकर्ता जोश के साथ अपने काम का प्रचार करेंगे तो आने वाले विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी फिर से मजबूत होकर उभरेगी। दक्षिण हरियाणा की राजनीति में खासा प्रभाव रखने वाले गुरुग्राम से बीजेपी सांसद एवं केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर अपनी दावेदारी को त्याग दिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के पंचकुला में आयोजित बीजेपी कार्यकारिणी की बैठक में सीएम पद के लिए Nayab Saini के नाम के ऐलान के बाद राव इंद्रजीत सिंह पीछे हट गए हैं। हिसार में आयोजित एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि इसका फैसला हो चुका है और Nayab Saini की अध्यक्षता में ही विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा। यानी हरियाणा में यदि तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो Nayab Saini ही मुख्यमंत्री बनेंगे। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट की तरफ से हरियाणा में सरकारी भर्तियों में मिलने वाली सामाजिक आर्थिक मानदंड के पांच अंकों को अवैध करार दिया गया है। इसके बाद हाईकोर्ट की तरफ से आदेश दिया गया है कि ग्रुप सी और ग्रुप डी की सभी भर्तियां सिर्फ सीईटी स्कोर के आधार पर तैयार की गई मेरिट लिस्ट के आधार पर की जाएंगी। इसके लिए आयोग की तरफ से ग्रुप नंबर एक, दो, छप्पन और सत्तावन के लिए फिर से आवेदन मांगे गए हैं। हरियाणा एसएससी की तरफ से ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए क्वालिफाई और नॉन क्वालिफाइड उम्मीदवारों की लिस्ट भी जारी की गई है। सभी ग्रुप सी सीईटी क्वालिफाई उम्मीदवार अपनी योग्यता के अनुसार ग्रुप नंबर एक, दो, छप्पन, सत्तावन के लिए आवेदन कर सकते हैं। पहले आवेदन करने की अंतिम तारीख 8 जुलाई 2024 थी, जिसे अब बढ़ाकर 10 जुलाई 2024 कर दिया गया है। हरियाणा एसएससी की तरफ से एक नोटिस भी जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि सीईटी Group D के संशोधित परिणाम की घोषणा के बारे में उम्मीदवारों को सूचित किया जाता है कि इसमें दिखाई गई उनकी श्रेणियां बिल्कुल वही हैं जो दिनांक 12 जनवरी 2024 को एनटीए द्वारा घोषित परिणाम में थी। ऐसे में आयोग की तरफ से करेक्शन पोर्टल खोला गया है। नोटिस के अनुसार उम्मीदवार 8 जुलाई 2024 तक सुधार पोर्टल पर जा सकते हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने पानीपत में 227 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का शिलान्यास किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि आज पानीपत में 32 परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है। सरकार द्वारा विकास कार्यों पर निरंतर ध्यान दिया जा रहा है। पिछले 10 वर्षों से पूरे प्रदेश में बिना किसी भेदभाव के विकास किया जा रहा है। पहले की सरकारों ने न केवल किसी एक क्षेत्र का काम करके बाकियों की अनदेखी की थी, बल्कि देश की औसत विकास दर से ज्यादा हरियाणा की विकास दर अब है। सरकार का प्रयास रहता है कि आम जनता और गरीबों को उसका हक दिलाया जाए। बीते दिनों पात्र गरीब परिवारों को सरकार द्वारा सौ सौ गज के प्लाट बांटे गए थे। इसके अलावा Nayab Saini ने कहा कि जिन पात्र गरीब परिवारों को प्लाट नहीं मिल पाए, उनके खातों में एक एक लाख रुपए भेजे गए हैं।
हरियाणा के पंचकुला में शहरी स्थानीय निकाय मंत्री सुभाष सुधा ने प्रदेश के सभी निकायों के अधिकारियों के साथ एक बैठक की अध्यक्षता करते हुए विकास कार्यों की समीक्षा की। इस अवसर पर उन्होंने बताया कि प्रदेश के अलग अलग शहरों की 2223 कॉलोनियों को नियमित किए जाने के लिए विभाग के पास डाटा पहुंच गया है। इनमें से 741 कॉलोनियों को नियमित किए जाने के लिए चयन किया जा चुका है। बाकियों के लिए विभागीय प्रक्रिया तेजी से पूरी करने के निर्देश दिए जा चुके हैं। हरियाणा सरकार आने वाले विधानसभा चुनाव से पहले हरियाणा में चल रही भर्तियों को पूरा करना चाहती है। ऐसे में आयोग और सरकार बिल्कुल फुर्ती से काम कर रहे हैं। युवाओं को रिझाने के लिए सरकार चाहती है कि चुनाव से पहले भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाए। दरअसल मुख्यमंत्री Nayab Saini के नेतृत्व वाली हरियाणा सरकार ग्रुप सी और ग्रुप डी के लगभग उनहत्तर हजार पदों पर आगामी विधानसभा चुनाव से पहले भर्ती पूरी करना चाहती है, पर अब सब कुछ हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग पर है। देखा जाए तो अब जितनी जल्दी पेपर हो जाएंगे उतनी जल्दी ही रिजल्ट जारी हो सकेंगे। ऐसे में मौजूदा आयोग यदि दिन रात मेहनत करे तो इन उनहत्तर हजार पदों पर 12 सितंबर 2024 तक भर्ती प्रक्रिया पूरी हो सकती है। हरियाणा में कुछ ही समय बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में सरकार कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती जिससे कि जनता को लुभाया न जा सके। इसी कड़ी में सरकार सामाजिक सुरक्षा पेंशन को बढ़ाने पर विचार कर सकती है। खुद मुख्यमंत्री Nayab Saini द्वारा इसके संकेत दिए गए हैं। फिलहाल सरकार की तरफ से प्रदेश में तीन हजार रूपए महीना सामाजिक सुरक्षा पेंशन दी जा रही है। मुख्यमंत्री Nayab Saini द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए बताया गया कि भाजपा सरकार द्वारा पिछले दस सालों में पच्चीस सौ रूपए पेंशन की बढ़ोतरी की गई है। वहीं पिछली कांग्रेस सरकार की बात करें, पिछली कांग्रेस सरकार द्वारा दस सालों के दौरान पांच सौ रुपए पेंशन दी जा रही थी। साल 2014 में जब बीजेपी सरकार सत्ता में आई तो पेंशन को एक हजार रुपए महीना कर दिया गया। सरकार द्वारा अभी भी पेंशन में बढ़ोतरी पर विचार किया जा रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी बैठक में घोषणा कर चुके हैं कि कांग्रेस की सरकार आने पर सामाजिक सुरक्षा पेंशन को छह हजार रुपए किया जाएगा। तो वहीं इंडियन नेशनल लोकदल भी इकहत्तर सौ रुपए पेंशन देने का वायदा कर चुकी है। तो वहीं जेजेपी पार्टी द्वारा घोषणा की गई थी कि यदि उनकी सरकार बनती है तो वह लोगों को इक्यावन सौ रुपए पेंशन देगी। हरियाणा विधानसभा में 20, लोकसभा में 2 टिकट, राज्यसभा में सिख समाज का प्रतिनिधित्व व प्रदेश में पंजाबी शिक्षक भर्ती सहित 10 मांगों को लेकर अब प्रदेश के सिख एकजुट होंगे। इसके लिए बड़े स्तर पर संघर्ष किया जाएगा और सभी जिला के प्रमुख लोगों को शामिल करते हुए इक्यावन सदस्यीय कमेटी का गठन होगा। वहीं सितंबर महीने में प्रदेश स्तरीय सम्मेलन करके समाज के लोगों को भी जागरूक करते हुए मांगों को प्रमुखता से उठाया जाएगा। यह निर्णय करनाल में हुई हरियाणा के सिखों की प्रदेश स्तरीय बैठक में लिया गया। डेरा कार सेवा में हुई बैठक में हरियाणा के सिखों ने अब पंजाब अथवा दिल्ली के प्रभाव से मुक्त होकर अपने वजूद को स्थापित करने का लक्ष्य निर्धारित किया है और इसके लिए धड़ेबंदी से ऊपर उठकर एकजुट होकर अपने हकों की लड़ाई लड़ने का फैसला लिया है। हरियाणा के कैथल में नए बस स्टैंड पर लाभार्थियों को राहत देते हुए रविवार को छुट्टी के दिन भी हैप्पी कार्ड बनाए गए।
ये कार्ड हरियाणा रोडवेज के कैथल डिपो के महाप्रबंधक कमलजीत चहल के निर्देशों पर बनाए गए। आपको बता दें कि हरियाणा सरकार ने हरियाणा अंत्योदय परिवार परिवहन योजना के अंतर्गत एक लाख अस्सी हजार रुपए तक वार्षिक आय वाले परिवारों के लिए हैप्पी कार्ड की घोषणा की है। इस कार्ड के अंतर्गत लाभार्थी को प्रतिवर्ष एक हजार किलोमीटर की मुफ्त यानी फ्री यात्रा का लाभ मिलेगा। एक हैप्पी कार्ड के लिए लाभार्थी को पचास रुपए का शुल्क देना होगा। परिवार के सभी सदस्यों का हैप्पी कार्ड अलग अलग बनेगा। कैथल रोडवेज के जीएम कमलजीत सिंह ने बताया कि नए अड्डा पर पहुंचने वाले किसी भी लाभार्थी को कार्ड वितरण में परेशानी नहीं आने दी जा रही है। सभी लोगों से आह्वान है कि जल्दी जल्दी बस स्टैंड कार्यालय पर आकर अपना हैप्पी कार्ड लें। हरियाणा के सरपंचों ने एक बार फिर से भाजपा सरकार के विरुद्ध मोर्चा खोलने की तैयारी शुरू कर दी है। रविवार को हिसार की कुम्हार धर्मशाला में सरपंच एसोसिएशन की बैठक में सरकार को बातचीत के लिए 15 दिन का अल्टीमेटम दिया गया। बैठक में प्रदेश के सभी जिलों के प्रधान और ब्लॉक प्रधानों ने हिस्सा लिया। आगामी फैसला 25 जुलाई की मीटिंग में होगा। सरपंचों ने बैठक के बाद हिसार से कांग्रेस सांसद जयप्रकाश उर्फ जेपी से भी मुलाकात की। तो वहीं सरपंच एसोसिएशन हरियाणा के प्रधान रणबीर गिल ने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि सरकार को पंद्रह दिन का समय दिया गया है। सरकार सरपंच एसोसिएशन को उनकी मांगों पर चर्चा के लिए बुलाए, जो कमी है उनको दूर करने का काम करे। सरकार ने सरपंचों को मीटिंग के लिए नहीं बुलाया तो इसके बाद सरपंच सरकार से कोई बातचीत नहीं करेंगे। भारतीय टेक कंपनी लावा 10 जुलाई को बजट सेगमेंट में नया smartphone Lava Blaze X launch करने जा रही है। कंपनी ने लॉन्च डेट की जानकारी अपने ट्विटर हैंडल यानी एक्स पर दी है। स्मार्टफोन में 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला 6.67 इंच का full HD plus curve display, चौसठ megapixel Sony IMX 682 camera और 5000 एमएएच की बड़ी बैटरी मिल सकती है। इस स्मार्टफोन में आठ जीबी का रैम मिलेगा, जिसे आठ जीबी और बढ़ाया जा सकेगा। हालांकि कई मीडिया रिपोर्ट्स में इसके स्पेसिफिकेशन पहले ही सामने आ चुके हैं। स्मार्टफोन की शुरुआती कीमत की बात करें तो चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये हो सकती है। हरियाणा के रोहतक में अठगामा भवन बहु अकबरपुर में अठगामा खाप की पंचायत बुलाई गई। इस पंचायत में कई संगठन के लोग शामिल हुए। पंचायत का नेतृत्व अठगामा प्रधान धर्मवीर ने किया। इस मौके पर समाज में चल रही कुरीतियों और सामाजिक समस्याओं पर चर्चा की गई। खाप पंचायत ने लिव इन रिलेशनशिप, घर से भागकर शादी करना, प्रेमी जोड़ों को सरकार की ओर से संरक्षण देना समेत कई प्रकार के मुद्दे उठाकर केंद्र की मोदी सरकार को घेरा। तो वहीं पंचायत में फैसला लिया गया कि जल्द ही राज्य सरकार को अपनी मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपेंगे। अगर सरकार उचित कदम नहीं उठाती है तो खाप पंचायतें इन कुरीतियों के खिलाफ बड़ा आंदोलन करेंगी। हरियाणा में मानसून ने रफ्तार पकड़ ली है। हरियाणा के चरखी दादरी, भिवानी, झज्जर, रोहतक, फतेहाबाद समेत कई जिलों में बारिश हुई है। बारिश को देखते हुए मौसम विभाग ने किसानों के लिए भी एडवाइजरी जारी कर दी है। इसी बीच चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ने बारिश के बीच किसानों को एडवाइजरी जारी करते हुए कहा कि किसान भारी बारिश के दौरान कपास की फसल में पानी जमा न होने दें। अगर कपास की फसल में पानी जमा हो जाता है तो इससे फसल को नुकसान पहुंचेगा। नमी में कपास पर कीट अधिक हमला करते हैं, इसलिए बारिश के बाद जब भी मौसम खुले तो कृषि वैज्ञानिकों या फिर नजदीकी कृषि विज्ञान केंद्र पर जाकर दवाइयों के छिड़काव से संबंधित जानकारी अवश्य ले लें। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।